यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने से पहले भारत ने बुलाया सौधी अरब का सबसे बड़ा मुस्लिम नेता आखिर कौन है ये मुस्लिम नेता जो भारत आकर यूसीसी पर करेगा चर्चा विरोत करने वाले मुलानाओं के उड़ गए होश क्या यूसीसी को लेकर होने बाला है कुछ बड़ा यूनिफॉर्म सिविल कोड पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी का बयान और 15 अगस्त का नजदी का ना संयोग है या प्रयोग या आप तैकीजी लेकिन इस मुद्धे पर अब चर्चा गरमाती जा रही है भारत में एक बड़ा तब का यूनिफॉर्म सिविल कोड के पक्ष में हैं कई मुस्लिम भी यूनिफॉर्म सिविल कोड के पक्ष में हैं लेकिन कई लोगों ने धमकी देनी भी शुरू कर दी है। सौधी अरब के पूर्व नियाय मंत्री और मक्का स्थित मुसल्मानों के प्रभाव शाली संगठन मुसलिम वर्ड लीग के महासची महमद बिन अब्दुलकरीम अलीसा आगले हफ्ते यानि 10 जुलाई को प्रेपास दिवसी दोरे पर भारत आ रहे हैं। अपनी स्यातरे के दोरान वो विदेश मंत्री एस जेशंकर, राष्टी सुरक्षा सलाकार अजीर दोभाल और आजप संक्यक मामलो की मंत्री स्मृती रानी से मिलेंगे। यहां इसा दिल्ले स्थीत खुसरो पाउंडेशन के निमंत्रन पर दिल्ली में प्रमुप भार्मिक और सामुदा एक नेता और शिक्षा विदो की एक सभा को संबोधित करने वाले हैं। जिसमें डोभाल भी मौझूद रहेंगे। ऐसे में जब मौहमद अल्बिन इसा भारती सभ्यता शांती और शेशुंता पर भाशन देंगे तो यूनिफॉर्म सिविल कोड का विरोध कर रहे भारत के इसलामिक संग्टनों को कौन पुछेगा। भारत का ये एक कदम यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ जहर फैलारी टूल किट को पूरी तरह से तभा कर देगा। आपको एक दिल्चफ जानकारी बता दे कि इसा उदार इसलाम के समर्थक बाने जाते हैं। इसा उन लोगों के भी कट्र आलोचक रहे हैं जो बिना किसी विग्यानिक आधार और कुतर्क की जरिये धर्म के नाम पर उड़ेश देते हैं। इसे लागों होने की संभावना है। लेकिन इससे पहले कि यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागों किया जाए। भारत ने बड़ा कतम उठा कर बता दिया कि विरोध जितना हो इसे लागों करके हटेंगे। वीडियो को शेयर कीजिए और जुड़े रही हड्लाइन्स इंड